मजीद पिकल आपने प्रिसकान प्रिस की थी आज यहां में जाज सरक्र में प्रोटेस्ट है बता ही से लिए जैसे कि परसों बीजेपी का हुकोमत उसका क्याबिनेट मेटिंग में जो रिजर्वेशन का बारे में क्याबिनेट मेटिंग चला कर जो 30 साल से जो 2B कर हम लोग तीन तरीके का इतिजाज करना पूर कर एक रस्ते में उतर कर हर असंबली में हर डिस्टिक में इतिजाज करना हमारे एक इतिजाज हम लोग हुकोमत का सामने रखना दूसरा पॉलिटिकल प्रिजर करना जितने भी यमिलेस है जो मुसल्मान का वोट लेने के इसको पर गोरो फिकर करके पोर्ट में भी इसको पूश्टाच किये रहा है रहा एक historical गलती है जो इस बंबाई का हुकुमत ने लिया है historical गलती है क्योंकि सबसे पिशड़ा हुआ community है, Muslim community backward community है, क्योंकि 1957, 1920 से जो backward है, इनको reservation देना चाहिए उसका मताबिकी चीज़र reservation दिया गया है और अफसोस इस बात किया है इसका बावजूत भी यह लोग इसको रद किया आ गया तो इंशालला हमारा इतिजाद जारी रहेगा जब तक कि यह restore करके वापस ए 4% Muslim community के आलाग कि रंगनात मिश्रा कमिशन 10% reservation देना बताए minority इसको उसमे exclusively 8% Muslim community को देना रंगनात मिश्रा का जो recommendation है उसका पावजूत जो हाए 4% वो भी निकाला गया इसका खिलाब हमारा जद्दो जारी रहेगा जब तक इन लोग वापस इसको establish नहीं करते रेस्टोर नहीं करते तब तक हम अमारा का देखा ने कल मैंने कुमार स्वामी साब जो एक सीफ पिनिस्टर एक बयान दिये मैंने देखा उनको स्वागत करता हूँ उन्होंने बता है मुसल्मानों को लिए एक जुलम किया ये बता है दूसरे जितने भी पॉलिटिकल पार्टी से मैं डिमांड करता हूँ आज वोट लेने के लिए जो आएंगे जो भी कम्मिनुटी का हो तो आपको मुसलिम कम्मिनुटी का वोट चाहिए बोले तो आप लोग ये जो तारीक की जो नाइन साफ ही वाए इसका खिलाव हमारे साथ करकर इतिजाज करना पुड़ेगा हाँ जब तक यह वापस रेस्टोर ने होता जब तक जारी रहेगा कोट में भी हम लोग इसका कारवाई करेंगे खानूनी कारवाई करें यह अब कोई काम के नहीं है तो अब इनके वाद सस्ता सोदा था इस कम्यूनिटी को टार्गेट करना जो हमारी कम्यूनिटी है मुस्लिम कम्यूनिटी को जो 4% 2B रिजर्वेशन था इस रिजर्वेशन को यह बीजेपी जो RSS के इशारों पर चलने वाली सरकार है यह खतम कर दिया अब यह खतम करने के बाद इस जो हमारा हक चीना गया है इस हक के लेने के लिए इस हक को किस तरह हम अपने खौम को दिलाएं इस के लिए Social Democratic Party of India आज पूरे रियास्टे करना टका में एहतिजाज करें सिर्फ एहतिजाज करकर हम खामोश निबेटेंगे इन्शालला यह मस्या हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट टेक ले जाएंगे और जब तक हमारा हक नी मिलता हम इन्शालला एहतिजाज करेंगे सर जितरहां आए दिन हर एक नया नया उत्ता लेकर आ रहे है आली दिनों में जो हज़र टीपो सुल्तान शहीद रामतुल्लाले के नाम को लेकर पूरी गोड़ा और बन्जे गोड़ा करकर जो है कुछ नया ही मस्बूर लेकर आए हैं उसको लेकर आपके आके ना चाहिए बड़े बड़े जो एजुकेशन फिल्ड से तारीख फिल्ड से तालुख रखने वाले हैं ये लोग कह रहे हैं कि ये लोग काल्पनिक हैं है ही नहीं है कोई शख्सियत शहीद रामनगर का रेशम पर मुल्क में जा रहा है शहीद मिल्ल की तारीख को टक्र नहीं है अब एक काम है मैं आप जैसा अच्छा काम नहीं कर सकता है इसलिए क्या करूँ आपकी जात में क्ड़े निकाले इसी तरह देरा इनके पास करने के लिए कुछ नहीं है इन्होंने ना आके हमारे अक्वंट में 15-15 लाग दाले इन्होंने आके ना गैस का राइट घटाया ये आके ना पेटोल का राइट कम किया इन्होंने आके हमारे नोजवानों को 2 करोड रोजगार कुछ नहीं दिये कुछ नहीं किया इन्होंने अब बस इनको election में आकर एक criminal मुद्दे की जुरूरत थी उस मुद्दे के लिए यह हमारे हिजाब के मसले को ला रहे हैं कभी बीफ बैन के मसले को ला रहे हैं यह सारे एजंडे हैं इंशालला इन एजंडों को जब तक Social Democratic Party आप इंडिया रहेगी इंशालला चलने ने देगी आप क्या बोलते हैं सलाम अलेकुम रामत अलाई वरकातो Social Democratic Trade Union मैसुटिक परसेंट अलता और टुविले ट्रेड उनियन मैसुटिक परसेंट हमारा मुझ्जू भई हमारा सलमान साब येक प्रलिचर उनियन के परसेडेंट आज का जो दिन है बड़ाई मायूसकन दिन है क्योंकि ये जो पिछले 20-25 साल से 4% हमारा पास रिजरुशन था पोलिस में रंदे, रहलेवे में रंदे, कैसेटिसी में रंदे ये 4% जो रिजरुशन के जरिये से आसानी से जो पढ़े लिखे आब आप ये डुट्या में चलिया देते है फिर भी जो थेदाज नई के बराबर है इसके बाउजित पे बाउजित पे जो है इलेक्शन होने के नाते जो है ये बीजेपी गवर्मेंट बंबाई सरकार जो है एक मुसल्माना की विरोधी के तोर पर पर पेश करते हुए ये 4% कैंसल करको ही जबकि हमारे इमेलियों को चाहिए जिस्ते हो जब कैंसल करें इनो चाहर पर सेंट की जगाया आट पर सेंट जागो पूछले को भूखरतल बिटना था इधान सोथा के अंदर वार कैसा करें अब तक जो है नंका पोटेस्ट है ना घरना है अभी जो हमारे ट्रेड इनन से एक मांग है ये जब तक हमारी जिदो जड़ो जब तक हमारी जदो जड़ो बीपहत के अपनी बात खतम हो सलाम अलगूं